हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार Maths Vatika. आज के क्लास में हम लोग शुरुआत करेंगे रीजनिंग के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है आपका कैलेंडर। पिछले कुछ वर्षों में कैलेंडर टॉपिक से बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चंस जो है वो आपका डिफरेंट डिफरेंट कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा गया है। तो बहुत ही अच्छे तरीके से कैलेंडर के सभी कॉन्सेप्ट को हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। टोटल पाँच टाइप में बांट करके कंप्लीट कैलेंडर को हम लोग पढ़ने वाले हैं, जिसमें से आज हम लोग शुरुआत करेंगे टाइप फर्स्ट की। तो बने रहिएगा क्लास के अंत तक, सारे कॉन्सेप्ट बहुत ही अच्छे तरीके से आपको इस क्लास के दौरान बताए जाएंगे। देखिए, अगर हम शुरुआत करें कैलेंडर की तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे लीप ईयर के बारे में, क्योंकि लीप ईयर का कॉन्सेप्ट जो है वो आगे भी बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। तो आइए यहाँ पे हम लोग समझते हैं कि लीप ईयर क्या होता है। एक चीज़ हम सबको पता है कि एक वर्ष में जनरली क्या होता है, तीन सौ पैंसठ दिन होता है। और जिस वर्ष में तीन सौ पैंसठ दिन होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग नॉर्मल ईयर बोलते हैं, यानी कि सामान्य वर्ष। तो एक सामान्य वर्ष में टोटल तीन सौ पैंसठ दिन होता है, है ना। और अगर हम बात करें नॉर्मल ईयर के फरवरी महीने का, तो नॉर्मल ईयर का जो फरवरी का महीना होता है वह आपका 28 दिनों का होता है। देखिए, हर एक कॉन्सेप्ट को अच्छे तरीके से सीखिए आप, और इस तरीके से सीखिए कि फिर इसी चीज़ को आपको दोबारा से सीखने की आवश्यकता न पड़े। तो इत्मीनान से एक एक कॉन्सेप्ट को यहाँ पे हम लोग अच्छे तरीके से समझेंगे। देखिए, नॉर्मल ईयर में तीन सौ पैंसठ दिन होगा और इसमें फरवरी कितने दिनों का होता है, 28 दिनों का। लेकिन अगर हम बात करें लीप ईयर, ठीक है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, लीप ईयर को हम लोग अधिवर्ष भी बोलते हैं। लीप ईयर के जगह कभी-कभी आपको अधिवर्ष लिखा हुआ भी मिल जाएगा। तो अधिवर्ष की अगर हम बात करें तो एक अधिवर्ष में यानी कि एक लीप ईयर में कुल मिला के तीन सौ छियासठ दिन होता है, मतलब एक दिन एक्स्ट्रा होता है। और अगर हम इस वर्ष के यानी कि लीप ईयर के फरवरी महीने की बात करें तो इसका जो फरवरी का महीना होता है वह आपका उनतीस दिनों का होता है। यानी एक दिन आप जो एक्स्ट्रा यहाँ पे देख पा रहे हैं ना, नॉर्मल ईयर में तीन सौ पैंसठ दिन होता है और लीप ईयर में तीन सौ छियासठ दिन, मतलब एक दिन जो एक्स्ट्रा है उसको कहाँ मैनेज किया गया है, फरवरी के महीने में। तो फरवरी के महीने में अगर उनतीस दिन है, इसका सीधा सीधा मतलब है कि वह क्या है, लीप ईयर है। चलिए, तो इतना क्लियर हो रहा होगा। नॉर्मल ईयर में कितना होगा, तीन सौ पैंसठ दिन, और नॉर्मल ईयर का यानी कि साधारण वर्ष का जो फरवरी का महीना होगा वह आपका अट्ठाईस दिनों का होगा। लीप ईयर में कुल मिला के तीन सौ छियासठ दिन होता है और लीप ईयर के फरवरी का जो महीना होता है वह आपका क्या होता है, उनतीस दिनों का होता है। ठीक है, चलिए अब एक चीज़ यहाँ पे हम लोग समझते हैं, जरा ध्यान से समझिएगा कि लीप ईयर में तीन सौ छियासठ दिन क्यों होता है। इस कॉन्सेप्ट को यहाँ पे पहले हम लोग समझ लेते हैं, फिर आगे की चीज़ों पर हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। देखिए होता क्या है।
कि एक वर्ष में टोटल जो है आपका तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटा होता है। अगर हम बात करें एक साल की तो एक साल में क्या होता है, तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटा होता है। तो हम लोग क्या करते हैं कि तीन सौ पैंसठ दिन के बदले पूरा का पूरा एक वर्ष ले लिया गया और छः घंटे को जो है वह छोड़ दिया गया। अगर हम आपसे कहें कि कैलेंडर का जो जब पहला वर्ष बीता तो तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटा रहा होगा, तो तीन सौ पैंसठ दिन को एक वर्ष के रूप में काउंट किया गया और छः घंटे को यहाँ पे छोड़ दिया गया। जैसे ही कैलेंडर का दूसरा वर्ष बीता तो फिर से दूसरे वर्ष भी क्या होगा, तीन सौ पैंसठ दिन होगा और साथ में यहाँ पे क्या होगा, साथ में यहाँ पे छः घंटा होगा। तो तीन सौ पैंसठ दिन के लिए एक वर्ष काउंट किया गया और छः घंटा को छोड़ दिया गया। फिर जब कैलेंडर का तीसरा साल बीता तो तीसरे वर्ष भी क्या होगा, तीसरे वर्ष भी हर वर्ष तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटा होगा, तो तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटा। तो यहाँ पे क्या हुआ कि तीन सौ पैंसठ दिन के लिए पूरा एक वर्ष काउंट किया गया और छः घंटे को छोड़ दिया गया। फिर जैसे ही कैलेंडर का चौथा वर्ष बीता तो चौथे वर्ष में भी क्या होगा, हर वर्ष तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटा, तो तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटा। अब यहाँ भी जब छः घंटा हम लोग छोड़ना चाहे तो क्या हुआ कि पीछे से जो छः छः घंटा आप छोड़ते हुए आ रहे थे, पहला वर्ष वाला, दूसरा, तीसरा और चौथा, सब मिला करके देखिए छः प्लस छः प्लस छः यानी कुल मिलाकर के प्लस छः चौबीस घंटा बन रहा है। और चौबीस घंटा का मतलब क्या है, एक दिन है। मतलब अब तक जो पीछे छोड़ते आ रहे थे सब आवर, वह कुल मिला के एक दिन के बराबर हो गया। और अगर एक दिन हो गया तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको छोड़ नहीं सकते हैं, तो अब इसी के बदले में क्या लिया गया, तीन सौ छियासठ दिन आपका बन गया। तो होता क्या है कि हर चौथा साल जो है वो आपका कितने दिन का होने लग गया, हर चौथा साल जो है वो आपका तीन सौ छियासठ दिन का होने लग गया। कारण समझ पा रहे हैं, हर साल तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटा होता था, छः घंटा को हम लोग छोड़ते आ रहे थे क्योंकि वह आवर के फॉर्म में था। लेकिन जैसे ही छः घंटा छः घंटा हम लोग छोड़ते हुए चले, हर चार साल में क्या होगा, पूरा का पूरा एक दिन बन जाएगा। तो जब एक दिन बन जाएगा तो वहाँ पे इसको हम लोग नहीं छोड़ सकते हैं, वहाँ पे हम इसको काउंट करना पड़ेगा। तो उसी को एक दिन के रूप में हम लोग हर चौथे वर्ष में काउंट करते हैं। तो चौथा साल जो है वो आपका तीन सौ छियासठ दिन का हो जाता है। और यह जो एक दिन एक्स्ट्रा आपका बना उसको कहाँ मैनेज किया गया, उसको जो है फरवरी के महीने में, नॉर्मल ईयर का फरवरी 28 दिन का होता था, उसी में एक दिन बढ़ाया गया। फरवरी को कितने दिनों का किया गया, 29 दिनों का किया गया। क्योंकि बाकी सभी महीना को अगर आप देखिएगा तो या तो 30 या फिर 31 दिन का पहले से ही था, इसी में जो है सिर्फ 28 दिन था। तो एक्स्ट्रा जो था उसको इसी में फरवरी के महीने में ही आपका क्या किया गया, एडजस्ट किया गया, जिसको हम लोग किस किस नाम से जानने लगे, जिसको हम लोग लीप ईयर यानी अधिवर्ष के नाम से जानने लग गए। ठीक है, तो हर चौथा साल क्या होने लगा, हर चौथा साल जो है वो आपका लीप ईयर होने लग गया। ठीक है।
चलिए, तो आप यहाँ पे अभी कारण समझे हैं कि लीप वर्ष में तीन सौ छियासठ दिन क्यों होता है। अब आगे देखिए, अब हमें यहाँ पे पहचान जानना पड़ेगा कि भाई लीप ईयर का पहचान कैसे होगा। हम इस तरीके से तो नहीं निकाल सकते हैं, मतलब चार चार के अंतर पर ज़्यादा के तो नहीं निकाल सकते हैं, हमें पहचान तो जानना पड़ेगा। तो भाई लीप वर्ष का एक सीधा सीधा पहचान है कि जिस वर्ष में चार का भाग लग गया ना, यानी जो वर्ष चार से पूरा पूरा कट गया वह क्या होगा, वह आपका लीप वर्ष होगा। और अगर चार से नहीं कट रहा है तो वह लीप वर्ष नहीं होगा। जो वर्ष चार से पूरा पूरा कट गया वह क्या होगा, वह आपका लीप वर्ष होगा। जो चार से नहीं कटेगा वह आपका लीप वर्ष नहीं होगा। अब यहाँ पे कुछ वर्ष हम लिखेंगे और आप देखिएगा कि वह लीप वर्ष है कि नहीं, पहचानने का प्रयास करिएगा। जैसे मान लीजिए हम आपसे कहें कि 1912, देखिए क्या यह लीप वर्ष है, 1912 को चेक करना है तो आप क्या करिएगा, इसमें चार का भाग करिएगा। चार से भाग करके देखिए, चार चौके सोलह, तीन होगा, इकतीस, चार सत्ते अट्ठाईस, चार अट्ठे बत्तीस, ये आपका चार से पूरा पूरा कट जाएगा, मतलब कि यह आपका लीप वर्ष होगा। जिस वर्ष में चार का भाग पूरा पूरा लग जाए वह क्या होगा, लीप वर्ष होगा। आगे चलिए, अगर हम आपसे कहें क्या बताइए कि 2024 क्या लीप वर्ष है, आप इसमें चार से भाग करिए। 2024 में चार से भाग करिएगा, चार पंचे बीस, चार छक्के चौबीस, चार से पूरा पूरा कट गया, इसका मतलब कि यह लीप वर्ष है। किसी भी वर्ष को आप चेक कर सकते हैं। अगर हम आपसे कहें कि आप चेक करिए क्या 1914 लीप वर्ष है, आप इसमें चार से भाग करिए, क्या यह चार से कटेगा, नहीं कटेगा, चार से नहीं कट रहा है, इसका मतलब कि यह लीप वर्ष नहीं है। कोई भी साल को चेक करना है तो हम क्या करेंगे, इसी तरीके से। अगर हम आपसे कहें कि 2029 को चेक करिए क्या यह लीप वर्ष है, आप क्या करिएगा, इसमें चार का भाग करिएगा, चार का भाग नहीं लग रहा है, इसका मतलब कि यह लीप वर्ष नहीं है। ठीक है, यह आपका क्या है, लीप वर्ष नहीं है। इसको और थोड़ा सा आसान आप इस तरीके से कर सकते हैं। मैथमेटिक्स में टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी के अंदर पढ़ना है चार से कटने का नियम। और चार से कटने का नियम क्या कहता है कि संख्या चाहे कितना भी बड़ा हो वह चार से कटती है या नहीं कटती है, इसको जानने के लिए पूरे संख्या में चार से भाग मत करिए, अंतिम दो अंक में चार से भाग करिए। अगर अंतिम दो अंक, संख्या चाहे जितना भी बड़ा हो उसका अंतिम दो अंक चार से कटता हो, इसका मतलब पूरा संख्या चार से कटेगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कि पूरे वर्ष में चार से भाग नहीं करेंगे, अंतिम दो अंक में देखिए अंतिम दो अंक चार से कट रहा है, इसका मतलब पूरा चार से कटेगा, पूरा चार से कटेगा तो लीप ईयर। अंतिम दो अंक चार से कट रहा है, इसका मतलब कि यह लीप ईयर हो जाएगा। अंतिम दो अंक चार से कट रहा है, नहीं कट रहा है, लीप ईयर नहीं होगा। अंतिम दो अंक चार से कट रहा है, नहीं कट रहा है, यानी कि यह आपका लीप ईयर नहीं होगा। तो सिर्फ और सिर्फ हम लोग क्या करेंगे, अंतिम दो अंक में चार से भाग करेंगे। अंतिम दो अंक अगर आपका चार से कट गया तो वह लीप ईयर होगा, और अगर नहीं कटेगा तो वह लीप ईयर नहीं होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि हमने अभी आपको क्या बताया कि जिस वर्ष में चार का भाग लग जाएगा, जो वर्ष चार से कटेगा वही लीप ईयर होगा। तो अंतिम दो अंक अगर चार से कट रहा है तो पूरा नंबर चार से कटेगा। अब आगे देखिए कुछ और कॉन्सेप्ट यहाँ पे समझिए। जैसे मान लीजिए कि अगर हम आपसे कहें कि भाई आप चेक करो कि क्या सत्रह सौ लीप ईयर है, ठीक है। आगे चलिए, अगर हम आपसे कहें सत्रह सौ, अट्ठारह सौ इस तरीके का जो वर्ष है, है ना, उन्नीस सौ हो गया, दो हज़ार हो गया, इन्हें चेक करना है। इन्हें यह चेक करना है, उन्नीस सौ हो गया, इसके अलावा दो हज़ार हो गया, ठीक है।
ठीक उसी प्रकार से अगर हम आपसे पूछे कि 1600 क्या यह सब लीप वर्ष है? लीप वर्ष होने का मतलब क्या है? लीप वर्ष होने का केवल एक ही मतलब है कि उस वर्ष में टोटल तीन सौ छियासठ दिन होगा और उस साल का जो फरवरी होगा वह उनतीस दिनों का होगा। तो हमें यह चेक करना है कि वर्ष 1700 क्या लीप वर्ष है। तो गौर से इन वर्षों को देखिए, जो भी वर्ष यहाँ पे लिखा गया है ना, सबका सब क्या है? सबका सब सेंचुरी ईयर है। यह जो भी वर्ष है सबका सब क्या है? सेंचुरी ईयर है। सेंचुरी ईयर का मतलब क्या होता है? शताब्दी वर्ष। जिसके भी लास्ट में दो ज़ीरो होता है, जिसके भी लास्ट में सौ होता है, उसको हम लोग शताब्दी वर्ष कहते हैं। जैसे 1600, 1700, 1800, 1900, 2100, 2200, 2300, 2400, यह सबका सब क्या है? शताब्दी वर्ष है। और जो भी शताब्दी वर्ष होगा वह सब चार से कटेगा। अब 1700 को देखिए, 1800 को देखिए, 1900 को देखिए, 2000 को देखिए, 1600 को देखिए, इन सबको काट के देखिए सब चार से कटेगा। क्योंकि चार से कटने का नियम यह भी कहता है कि जिसके अंतिम में दो ज़ीरो होता है ना, वह सभी नंबर चार से कटता है। तो इसका यह मतलब है कि सभी शताब्दी वर्ष चार से कटेगा। अब जब सभी शताब्दी वर्ष चार से कटेगा तो क्या सबका सब शताब्दी वर्ष लीप वर्ष होगा? नहीं। जब केस शताब्दी वर्ष का होगा तो चूंकि सभी शताब्दी वर्ष चार से कटता है तो यहाँ चार का नियम काम नहीं करेगा। यहाँ पे कितना का नियम काम करता है? चार सौ का। तो जब शताब्दी वर्ष को यह चेक करना हो कि वह लीप वर्ष है कि नहीं, तो आप उसमें चार से नहीं चार सौ से भाग करिएगा। छोटी छोटी बातें हैं जिसको बस आपको ध्यान रखना है। तो क्या सत्रह सौ चार सौ से कटेगा? नहीं कटेगा, इसका मतलब यह लीप वर्ष नहीं है। अट्ठारह सौ को चेक करना है, कितना से भाग करेंगे? चार से कि चार सौ से? चार सौ से, चार सौ से नहीं कटेगा। देखिए डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, अठारह चार सौ से नहीं कटेगा, यह आपका लीप वर्ष नहीं होगा। उन्नीस सौ को चेक करिए, क्या उन्नीस सौ चार सौ से कटेगा? भाई उन्नीस सौ भी चार से नहीं कटेगा, यह लीप वर्ष नहीं होगा। दो हज़ार चार सौ से कटेगा, बिल्कुल कटेगा, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, चार पंचे बीस, यह आपका लीप वर्ष होगा। क्या सोलह सौ आपका लीप वर्ष होगा? हम कितना से भाग करेंगे? चार सौ से कट जाएगा, मतलब कि यह लीप वर्ष होगा। बात समझ पा रहे हैं? तो शताब्दी वर्षों के केस में हम लोग क्या करेंगे? चार से नहीं बल्कि 400 से भाग करके चेक करेंगे। अगर शताब्दी वर्ष 400 से कट गया तो वह लीप वर्ष होगा, अगर नहीं कट रहा है इसका मतलब कि वह लीप वर्ष नहीं होगा। बाकी जो वर्ष है उसको हम लोग क्या करेंगे? उसको हम लोग चार से ही काट करके देखेंगे, है ना। चार से कट गया तो वह लीप वर्ष होगा, नहीं कटेगा तो वह लीप वर्ष नहीं होगा। अब इसको देखिए, यह लीप वर्ष है, यह लीप वर्ष है, इसका मतलब क्या है? इसमें टोटल साल 1912 में टोटल कितना दिन होगा? तीन सौ छियासठ दिन होगा। जो भी लीप वर्ष है सभी में तीन सौ छियासठ दिन होगा। और तीन सौ छियासठ दिन होने के साथ साथ इसका जो फरवरी होगा वह कितने दिनों का होगा? फरवरी आपका 29 दिनों का हो जाएगा। लीप ईयर होने का यही तो मतलब है कि इसका जो फरवरी महीना होगा वह आपका 29 दिनों का होगा। तो सवाल कभी-कभी ऐसे भी पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा लीप वर्ष है, लीप वर्ष या अधिवर्ष पूछा जाएगा। और ऐसे भी पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष में फरवरी 29 दिनों का होगा। तो फरवरी 29 दिनों का होने का सीधा सीधा मतलब है कि लीप वर्ष, लीप वर्ष में ही फरवरी क्या होता है? 29 दिनों का। आप सुनते होंगे कि अगर किसी व्यक्ति का जन्म जो है वो 29 फरवरी को हुआ है तो उसका जन्म तो उसका जो जन्मदिन है वह चार साल में एक बार मनाया जाएगा, क्योंकि 29 फरवरी तो हर साल नहीं आएगा, हर चौथे साल में आएगा तो हर चौथे साल उसका जन्मदिन जो है वह मनाया जाता है। किसके कारण? लीप ईयर के कारण, ठीक है। चलिए तो इतना कॉन्सेप्ट उम्मीद करते हैं कि अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। अभी तक आप क्या देखे हैं? अभी तक सिर्फ इतना देखे हैं कि एक नॉर्मल ईयर में तीन सौ पैंसठ दिन होता है और नॉर्मल ईयर का साधारण वर्ष का फरवरी महीना 28 दिन का होता है, ठीक है। लेकिन जब हम बात करते हैं लीप ईयर का अधिवर्ष का, तो इसमें तीन सौ छियासठ दिन होता है और लीप ईयर का जो फरवरी का महीना होता है वह उनतीस दिनों का होता है। फिर हम लोग इसका पहचान जाने, भाई हम पहचानेंगे कैसे कि कौन सा वर्ष लीप वर्ष है और कौन सा नहीं है। तो सीधा सीधा तरीका है, जिस वर्ष में चार का भाग लग गया वह लीप वर्ष होगा, जिसमें चार का भाग नहीं लगेगा वह लीप वर्ष नहीं होगा। लेकिन शताब्दी वर्षों के केस में क्या होता है कि जो भी शताब्दी वर्ष है सब चार से कट जाएगा, तो क्या सबका सब लीप वर्ष होगा? नहीं। हम क्या करेंगे, शताब्दी वर्षों के केस में 400 से भाग करके चेक करेंगे। अगर शताब्दी वर्ष 400 से पूरा पूरा कट गया, इसका मतलब वह लीप वर्ष होगा, और अगर नहीं कट रहा है तो वह आपका लीप वर्ष नहीं होगा, ठीक है। लीप वर्ष नहीं होगा, इसका मतलब तीन सौ पैंसठ दिन ही होगा, और उसमें जो फरवरी का महीना होगा वह आपका सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, 28 दिनों का होगा। क्लियर? चलिए, इतना कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो चुका है। क्वेश्चंस के ऊपर तो हम लोग आएंगे ही, और कुछ बात यहाँ पे हम लोग करते हैं। अब देखिए, सवाल कभी-कभी ऐसे पूछा जाता है कि कोई एक आपका सर्टेन पीरियड दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि इतने वर्षों में कुल कितने लीप वर्ष। तो अभी आप क्या देखे हैं, अभी आप देखे थे कि हर चार साल में एक बार लीप वर्ष आएगा, हर चार साल में क्या होगा, एक लीप वर्ष आएगा। अच्छा, एक चीज और यहाँ पे जान लीजिए कि कैलेंडर का जब शुरुआत हुआ होगा तो पहला तारीख क्या रहा होगा, एक एक दो हज़ार एक, सॉरी एक एक एक, शुरुआत तो यहीं से हुआ होगा ना। जब पहला तारीख बना होगा, जिस दिन कैलेंडर बना होगा, पहला तारीख तो यही होगा। और इसी एक से बढ़ते बढ़ते हम लोग आज कहाँ तक पहुँच चुके हैं, 2024-25 तक पहुँच चुके हैं, है ना। इसी एक से बढ़ते हुए एक दो तीन चार पाँच छः उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे बिरानवे तिरानवे, इस तरीके से 2020 ना इक्कीस बाईस तेईस चौबीस तक पहुंच चुके हैं। लेकिन शुरुआत तो एक से ही हुआ होगा। अब हमें यह सोचना है कि कितने वर्षों में कुल कितना लीप वर्ष होगा। जैसे हम आपसे कहे कि भाई पहला वर्ष लीप वर्ष है, नहीं है, दूसरा वर्ष नहीं है, तीसरा वर्ष नहीं है, चौथा वर्ष लीप वर्ष है, बिल्कुल है, या आपका चार से कट गया लीप वर्ष है, पांचवा वर्ष लीप वर्ष है, नहीं है, छठा है, नहीं है, सातवां है, नहीं है, आठवां वर्ष लीप वर्ष है, है, ठीक है। आगे चलिए, नौवां वर्ष लीप वर्ष है, नहीं, दसवां नहीं, ग्यारहवां नहीं, बारहवां वर्ष लीप वर्ष है, हाँ लीप वर्ष है। तो क्या हमें हमेशा इस तरीके से काउंट करना पड़ेगा? नहीं।
हम क्या देख रहे हैं इसमें कि जो भी साल चार से कट रहा है ना, वही तो लीप वर्ष है। जो भी साल चार से कट रहा है वो लीप वर्ष है। तो अगर हमें यह चेक करना होगा कि 12 वर्षों में कुल कितने लीप वर्ष हैं, तो हम क्या करेंगे, 12 में चार से भाग करेंगे। चार का भाग 12 में जितना बार जाएगा उतना ही तो लीप वर्ष होगा। तो 12 में चार से भाग करिए, कितना आया, तीन, यानी 12 वर्षों में कुल तीन लीप वर्ष होगा। अच्छा, इस तीन में कौन कौन सा वर्ष काउंट हुआ होगा, देखिए जो भी चार से कटा होगा। तो 12 कहने का मतलब होता है, अगर कभी सवाल आपसे ऐसे पूछा जाए कि भाई 12 वर्षों में कितने लीप वर्ष होंगे, इसका मतलब है कि आपसे पूछा गया है कैलेंडर के पहले 12 वर्षों में कितने लीप वर्ष होंगे। तो पहले 12 वर्षों में बारह बट्टा चार तीन लीप वर्ष होगा। कौन कौन, तो सोचिए 12 से कटने वाला नंबर कौन कौन होगा, एक तो पहले चार, उसके बाद आठ और उसके बाद बारह। यह सब ऐसा नंबर है जो कि आपका क्या होता है, यह सब ऐसा नंबर है जो कि आपका चार से डिविजिबल है, चार से कटता है, ठीक है। तो बारह बट्टा चार करने पर जो तीन आया है उसमें यही तीनों नंबर काउंट हुआ होगा। अगर हम आपसे कहें कि तेरह वर्षों में कितना लीप वर्ष होगा, तो तेरह में चार का भाग कितना बार जाएगा, तो तेरह में चार का भाग चार तिया बारह, तीन बार ही जाएगा, यानी तीन लीप वर्ष ही होगा। तेरह वर्षों में कितना लीप वर्ष होगा, यहाँ देख लीजिए तेरह वर्षों में अगर हम बात करें तो चौथा वर्ष, आठवां वर्ष और बारहवां वर्ष, तीन ही तो लीप वर्ष होगा। तो तेरह में चार का भाग कितना बार जाएगा, तीन बार, तीन पॉइंट समथिंग। भाग तो तीन बार लग रहा है, बाकी तो शेष बच रहा है, तो जितना बार भाग जाएगा उतना लीप वर्ष हो जाएगा। बीस वर्षों में कितना लीप वर्ष, बीस बट्टा चार। अगर हम आपसे पूछे कि इक्कीस वर्षों में कितना लीप वर्ष, तो इक्कीस बट्टा क्या करेंगे, चार। इक्कीस में चार का भाग कितना बार जाएगा, चार पंचे बीस, पांच बार जाएगा, यानी इक्कीस वर्षों में कुल मिला के पांच लीप वर्ष होगा। यहाँ तक क्लियर है। अब आ, आते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट पे। इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि अगर आपसे पूछा जाए कि 100 वर्षों में कितना लीप वर्ष, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और यह डाटा के साथ जो है वो आपका क्वेश्चन रिपीट करता हुआ मिलता है। ध्यान से समझिएगा, 100 वर्षों में कितना लीप वर्ष, इसका मतलब कि आपसे पूछा गया है कि कैलेंडर के पहले 100 साल में कितना लीप, लीप वर्ष। तो हम क्या करेंगे, चूंकि हमें पता है कि हर चार साल में लीप ईयर आता है, तो 100 साल में कितना, सौ बट्टा चार, यानी कि 25 लीप ईयर होने चाहिए। कितना लीप ईयर होना चाहिए, 25 लीप ईयर होना चाहिए। अच्छा एक बात बताइए, जरा ध्यान से समझिएगा जो कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे हम बताने वाले हैं। सौ में चार से भाग करिएगा, पच्चीस आया। इस पच्चीस में कौन कौन नंबर आया होगा, जो भी चार से कटा होगा। तो सौ में चार से कटने वाला सबसे पहला नंबर चार होगा, उसके बाद आठ होगा, उसके बाद बारह होगा। इसी प्रकार से बढ़ते जाइए, फिर क्या होगा आपका लास्ट में बिरानवे होगा, फिर छियानवे होगा, फिर सौ होगा। यह सभी वर्ष आपका क्या है, चार से कटने वाला है। भाई सौ भी तो चार से कटता है ना, तो सौ है, छियानवे है, इसके अलावा बिरानवे है। इन सबको जैसे देखिए एक दो तीन, उसके बाद देखिए तेईस, चौबीस, पच्चीस, टोटल पच्चीस नंबर यही सब है जो इसमें काउंट हुआ है। आप देखे थे कि हम तेरह बट्टा चार करते हैं तो तीन आता है, इसमें कौन कौन तीन नंबर आया होगा? एक तो चार, दूसरा आठ और उसके बाद बारह। उसी प्रकार से सौ बट्टा चार किए हैं तो पच्चीस आया है। इस पच्चीस में कौन कौन नंबर आया होगा, किन किन नंबर का गिनती हुआ होगा, जो भी चार से कटेगा। तो चार से कटने वाला बाकी सभी नंबर तो लीप ईयर होगा, कोई दिक्कत नहीं है। चार से कटने वाला बाकी सभी वर्ष लीप वर्ष होगा, लेकिन शताब्दी वर्ष को हमें अलग से चेक करना पड़ेगा, क्योंकि शताब्दी वर्ष चार से कटने के बावजूद लीप वर्ष नहीं होता है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, बाकी सभी चार से कट अगर कटता है तो वह लीप वर्ष है, सिर्फ शताब्दी वर्ष को छोड़ के। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें शताब्दी वर्षों को अलग से चेक करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक में टोटल 25 नंबर आया है, तो उसमें से 24 नंबर तो आपका फिक्स हो गया कि वह लीप ईयर होगा। हम इन सौवें वर्ष को चेक करते हैं कि क्या सौवां वर्ष लीप ईयर है, तो आप 400 से भाग करके देखिए, 400 से भाग करिए, क्या 400 से कटेगा? नहीं कटेगा, मतलब यह लीप वर्ष नहीं है। तो एक इसमें एक्स्ट्रा काउंट हो गया। क्या हुआ है इसमें, एक एक्स्ट्रा काउंट हो गया है, तो एक माइनस कर लीजिए, तो 25 माइनस एक यानी कि 100 साल में कुल 24 लीप ईयर ही आपका होगा। 100 साल में कितना लीप ईयर होगा? 100 साल में आपका सिर्फ और सिर्फ 24 लीप ईयर ही होगा। क्यों ऐसा होगा? क्योंकि सौवां साल आपका लीप ईयर नहीं है। क्यों लीप ईयर नहीं है? क्योंकि सौवां वर्ष जो है वह आपका चार से डिविजिबल नहीं है। ठीक है, क्यों नहीं हुआ है ऐसा, उसको भी हम लोग समझेंगे, उस कॉन्सेप्ट के ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन फिलहाल आप यह समझिए कि सौवां वर्ष लीप वर्ष नहीं है, इसका मतलब है कि सौ वर्षों में सिर्फ और सिर्फ चौबीस लीप ईयर होगा। आगे चलिए, अगर हम आपसे पूछे भाई आप हमें बताओ कि 200 वर्षों में कितना लीप वर्ष होगा, तो आप क्या करोगे, 200 में चार से भाग करोगे, क्योंकि हर चार साल के बाद लीप वर्ष आता है। तो 200 बट्टा चार करिएगा, कितना आ जाएगा, 50 आ जाएगा। अच्छा, यह 50 क्या है? यह 50 है उन नंबरों का संख्या जो कि चार से कट रहा है। तो चार से कटने वाला बाकी सभी नंबर तो लीप ईयर होगा, लेकिन क्या इसमें कोई शताब्दी वर्ष भी हुआ गुजरा होगा जब हम 200 साल तक पहुंचेंगे? तो जब 200 साल तक पहुंचेंगे तो दो शताब्दी है इसमें, सौवां साल और दो सौवां साल। इसको हमें अलग से चेक करना पड़ेगा। यहाँ जो आप देख पा रहे हैं ना 25, इस 25 में जो है, सॉरी 50, 200 वर्षों में कितना लीप वर्ष, क्योंकि हर चार साल में एक लीप वर्ष, तो 200 साल में 200 बट्टा चार, पच्चीस, पचास लीप वर्ष होना चाहिए। तो 50 वैस, वैसा नंबर सब काउंट इसमें हुआ होगा जो जो चार से कटा होगा। अब हमें यह सोचना है कि भाई चार से कटने वाला बाकी का नंबर तो ठीक है लीप ईयर होगा, लेकिन क्या 200 वर्षों में हम शताब्दी वर्षों को भी क्रॉस करेंगे? हाँ, दो शताब्दी है, 100 और 200, तो इसको अलग से चेक करिए, क्या यह 400 से कटेगा? नहीं कटेगा, तो यह लीप वर्ष नहीं है। क्या 200 400 से कटेगा? नहीं कटेगा, यह लीप वर्ष नहीं है। मतलब 50 में से दो दो आपका शताब्दी वर्ष आया और दोनों का दोनों 400 से नहीं कट रहा है, मतलब यह दोनों आपका क्या होगा, यह दोनों आपका नॉर्मल ईयर होगा, यह आपका लीप ईयर नहीं होगा, उस दोनों को माइनस कर लीजिए। तो 200 वर्षों में कुल कितना लीप ईयर है, 48।
अगर हम आपसे कहें कि भाई 300 वर्ष में बताइए कितना लीप ईयर, तो हमें पता है हर चार साल में एक लीप ईयर, तो 300 में 300 बट्टा चार कितना होना चाहिए, पचहत्तर, ठीक है। लेकिन जब हम बात 300 साल की करेंगे तो 300 साल में हम शताब्दी वर्ष कौन कौन सा क्रॉस करेंगे, सौवां साल, दो सौवां साल और तीन सौवां साल, तीन शताब्दी वर्ष हम लोग क्रॉस करेंगे। यानी इस पचहत्तर में यह तीनों वर्ष भी काउंट हुआ होगा क्योंकि यह तीनों भी चार से कट रहा है। लेकिन शताब्दी वर्ष चार चार से कटने के बावजूद भी लीप ईयर नहीं होता है, उसको 400 से चेक करना होता है। तो 400 से यह भी नहीं कटेगा, यह भी नहीं कटेगा, यह भी नहीं कटेगा। तो इस 75 में कितना एक्स्ट्रा काउंट हो गया है, तीन। तो 75 माइनस तीन कितना हो जाएगा, बहत्तर, यानी 300 वर्षों में कुल मिला के बहत्तर लीप ईयर। लेकिन अगर हम बात करें 400 वर्षों में कितना लीप ईयर होगा, तो आप क्या करिएगा, आपको पता है हर चार साल में एक लीप ईयर होता है, तो 400 साल में 400 बट्टा चार यानी कि 100 लीप ईयर होना चाहिए। लेकिन जब बात हम 400 की करेंगे तो कितने शताब्दी को क्रॉस करेंगे, एक तो सौवां, फिर दो सौवां, फिर तीन सौवां और उसके बाद चार सौवां, चार शताब्दी हम लोग यहाँ पे क्रॉस करेंगे। अब इसमें से देखिए कि कौन कौन लीप ईयर है, यह वाला नहीं है, यह वाला नहीं है, यह वाला नहीं है, यह तो है, यानी यह 400 से कट रहा है तो है, मतलब तीन एक्स्ट्रा काउंट हो गया। तो 100 में से कितना माइनस करेंगे, तीन माइनस करेंगे, तो 100 माइनस तीन क्या हो जाएगा, संतानवे। तो 400 वर्षों में कुल मिला के संतानवे लीप ईयर आपका होगा। अगर हम आपसे कहें कि 400 साल में कुल कितना लीप ईयर होगा, तो 400 बट्टा चार सौ आता है। अब 100 तो आया, यानी 100 ऐसे वर्ष हैं जो कि आपका चार से कटेगा, लेकिन चार से कटने के बावजूद शताब्दी वर्ष लीप वर्ष नहीं होता है। तो हम यह भी देखेंगे कि 400 वर्षों में हम कितने शताब्दी को क्रॉस करेंगे। तो चार शताब्दी, सौवां, दो सौवां, तीन सौवां, चार सौवां, सौवां, दो सौवां, तीन सौवां, यानी कि तीन जो है वह लीप ईयर नहीं है के बावजूद इसमें काउंट हो गया है, उस तीनों को माइनस कर लीजिए, सौ माइनस तीन क्या हो जाएगा, संतानवे। अब आपसे पूछा जाए, मान लीजिए कोई बड़ा डाटा ही दे दिया जाए और यह पूछा जाए, ठीक है, क्या पूछा जाए कि आप हमें बताओ कि भाई तेरह सौ वर्षों में कुल कितना लीप वर्ष होगा, कैसे आप निकालिएगा, भाई तेरह सौ बट्टा चार करेंगे, चार से भाग करिए, देखिए कितना आता है, चार तिया बारह, ठीक है, एक बचेगा यहाँ पे दस, चार दूना आठ और दो बचेगा चार पंचे बीस, चार तीन सौ पच्चीस आया। तो तेरह सौ वर्षों में, गौर से समझिएगा, तेरह सौ वर्षों में कितना लीप ईयर होगा, तो हर चार साल में एक लीप ईयर, तो तेरह सौ साल में तेरह सौ बट्टा चार यानी कि तीन सौ पच्चीस आया। अब इस तीन सौ पच्चीस में एक्स्ट्रा जितना भी काउंट हो गया उसको हटा लीजिए। तो आप देखिए कि तेरह सौ में लीप ईयर कौन कौन होगा, लीप शताब्दी ईयर एक सौ से तेरह सौ में चलेंगे तो देखिए चार सौ, आठ सौ, बारह सौ, सिर्फ तीन, तो तेरह सौ, तेरह माइनस तीन क्या हो जाएगा आपका दस, यानी दस इसमें एक्स्ट्रा काउंट हो गया। भाई तेरह सौ की बात करेंगे तो सौवां साल, ठीक है, दो सौवां, इस तरीके से तीन सौवां, फिर क्या है चार सौवां।
फिर पाँच सौ, फिर छः सौ, फिर सात सौ, फिर आठ सौ, फिर नौ सौ, फिर एक हज़ार, है ना, फिर ग्यारह सौ, फिर बारह सौ और फिर तेरह सौ। अब इसमें देखिएगा टोटल कितना वर्ष हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह। इस तेरह में से गौर से देखिए कि लीप ईयर तो यह वाला है, यह वाला है और यह वाला है, तीन ही लीप ईयर है, मतलब तेरह में से तीन ही लीप ईयर है, तो तीन हटा लीजिए, बचा कितना, बचा दस, यानी दस एक्स्ट्रा काउंट हो गया है। तो इस इस, इस 325 में एक्स्ट्रा जितना काउंट हुआ है उसी को हटाइएगा ना, तो 325 माइनस दस कितना हो जाएगा आपका, 315। तो 1300 वर्षों में कुल मिला के 315 लीप ईयर हो जाएगा। ठीक है, अगर हम आपसे कहे कि भाई 700 वर्षों में बताइए कितना लीप ईयर होगा, तो 700 बट्टा चार करिएगा, चार से भाग करिए कितना हो जाएगा, चार एकम चार होगा, तीन चार सत्ते अट्ठाईस और चार पंचे बीस, एक सौ पचहत्तर आया। अब एक सौ पचहत्तर में एक्स्ट्रा कितना काउंट हुआ होगा, तो जब आप 700 तक चलिएगा तो इसमें सिर्फ और सिर्फ एक चौथा चार सौवां वर्ष जो होगा वही लीप वर्ष होगा। तो चार सौवां वर्ष लीप वर्ष होगा, यानी सौवां, दो सौ, तीन सौ, चार सौ को छोड़िए, पाँच सौ, छः सौ और सात सौ, यानी छः एक्स्ट्रा इसमें काउंट हो गया। तो छः माइनस कर लीजिए, छः एक्स्ट्रा क्यों, सात सौ वर्षों में जब आप जाइएगा तो शताब्दी वर्ष कितना है, सात शताब्दी वर्ष मिलेगा, सौवां, दो सौवां, तीन सौवां, चार सौवां, पाँच सौवां, छः सौवां और सात सौवां। इसमें से सिर्फ चार सौवां जो है वह शताब्दी वर्ष, वह लीप ईयर के रूप में सही काउंट हुआ है, बाकी का छः गलत। माइनस कर लीजिए छः, एक सौ पचहत्तर माइनस छः कितना हो जाएगा, एक सौ उनहत्तर, यानी सात सौ वर्षों में आपका एक सौ उनहत्तर लीप ईयर हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपको लीप ईयर का बताया गया है। देखो हर टाइप को बहुत ही बारीकी से अच्छे से हर एक कॉन्सेप्ट को सीखते हुए हम लोग बढ़ेंगे। इसके ऊपर आधारित क्वेश्चंस भी करेंगे जो पीछे के एग्जामों में, अलग-अलग एग्जामों में आपका पूछा गया है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे आप क्या देखे थे अभी जस्ट पहले, इतना कॉन्सेप्ट आपका उम्मीद करते हैं कि अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। यहाँ पे आप देखे थे कि भाई कैलेंडर का जैसे ही पहला वर्ष बीता तो तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटा, हम तीन सौ पैंसठ दिन लिए, छः घंटा को छोड़ दिए, फिर तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटा दूसरा साल बीता होगा तो तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटा, हम तीन सौ पैंसठ दिन को काउंट किए, छः घंटा को छोड़ दिए। इस तरह से चार साल में क्या हुआ कि छः घंटा जो छोड़ते हुए आ रहे थे वो चौबीस घंटा बन गया। चौबीस घंटा मतलब पूरा एक दिन, तो अब हम लोग नहीं छोड़ सकते हैं, तो उसी को चौथे साल में एडजस्ट किया गया, जिसकी वजह से लीप ईयर बना। तो ठीक है भाई, हर चौथा साल आपका लीप ईयर होना चाहिए। तो हर चौथा साल अगर लीप ईयर होना चाहिए तो ठीक है, चौथा साल हो गया, आठवां साल हो गया, बारहवां साल हो गया, इसी तरह से आगे बढ़िए, बिरानवा साल जो है यह भी लीप ईयर है, छियानवे भी लीप ईयर है, तो फिर सौवां साल आपका लीप ईयर क्यों नहीं हो रहा है? यह भी तो चार साल के गैप पे आ रहा है, यह भी क्या हो रहा है, यह भी आपका चार साल के गैप पर है। तो बिरानवे से छियानवे चार साल का गैप मिलेगा तो फिर से आपका लीप ईयर बनेगा छः छः घंटा के वजह से। तो फिर छियानवे से सौ में जब हम लोग बढ़े तो यह हमारा लीप ईयर क्यों नहीं बना? लीप ईयर क्यों नहीं बना, ध्यान से समझिएगा। इसलिए लीप ईयर नहीं बना क्योंकि वास्तव में क्या है, गौर से समझिएगा, वास्तव में जो है एक वर्ष में तीन सौ पैंसठ दिन और कंप्लीट छः घंटा नहीं होता है, पाँच घंटा, ठीक है, इसके अलावा कुछ मिनट और कुछ सेकेंड होता है, जो लगभग छः घंटा के बराबर था। इस वजह से हम लोग राउंड फिगर में जो भी कैलेंडर बनाया वो राउंड फिगर में छः छः घंटा लेके चला। लेकिन यहाँ पे जो कुछ मिनट और कुछ सेकेंड का कमी रह गया था छः घंटे में, वह कमी जब सौ साल हुआ तो सौ साल में पूरे एक दिन के बराबर कमी रह गया। कितने दिन के बराबर कमी रह गया? एक दिन के बराबर। पाँच घंटा कुछ मिनट और कुछ सेकेंड, कंप्लीट छः घंटा नहीं था, लेकिन हम लोग कंप्लीट छः छः घंटा मार करके चौथे साल में एक, एक दिन बढ़ाते चले गए। जबकि यही जो कुछ घंटा और कुछ मिनट का कमी था यह पूरे सौ वर्षों में जाकर के एक दिन के बराबर हो गया। अब एक दिन के बराबर हो गया तो एक दिन कम हो गया, तो हम क्या करेंगे, जैसे ही सौवां साल हमारा एक दिन एक्स्ट्रा हुआ, ये जो कमी वाला डाटा था उसके वजह से एक दिन कम हो गया और सौवां साल हमारा तीन सौ पैंसठ दिन का ही रह गया। तो यह कॉन्सेप्ट है आपका किसका, यह कॉन्सेप्ट है लीप ईयर का। क्लियर हो रहा होगा। अब एक चीज और, आप एक चीज और यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि लीप ईयर में कितने साल का गैप मिल रहा है। देखिए चौथा साल लीप ईयर, फिर आठवां, फिर बारहवां, फिर सोलहवां, चार चार साल का, तो दो लीप वर्ष के बीच में चार साल का गैप। लेकिन कभी-कभी यह गैप जो है, जैसे मान लीजिए हम आपसे कहें कि अट्ठारह सौ बिरानवे क्या लीप वर्ष है, आप बोलोगे है। अट्ठारह सौ छियानवे क्या लीप वर्ष है, आप बोलोगे है। उन्नीस सौ क्या लीप वर्ष है, आप बोलोगे नहीं है। उन्नीस सौ चार क्या लीप वर्ष है, आप बोलोगे है। देखिए यह लीप वर्ष है, यह वाला भी लीप वर्ष है, यह लीप वर्ष नहीं है। शताब्दी है ना, चार सौ से काट के देखेंगे नहीं कट रहा है, नहीं है, यह आपका लीप वर्ष है। अब आप गौर से देखिए, यह वाला जो है हमारा क्या है, लीप वर्ष नहीं है। यानी जनरली लीप वर्ष के बीच में दो साल का गैप होता है, लेकिन यहाँ पे अठारह सौ छियानवे के बाद सीधे उन्नीस सौ चार कितने वर्ष का गैप हो गया, आठ साल का गैप हो गया। तो ली, दो लीप वर्ष के बीच में, दो लगातार लीप वर्ष के बीच में क्रमागत, क्रमागत का मतलब भी होता है लगातार, तो दो क्रमागत लीप वर्ष के बीच में कभी-कभी आठ साल का भी अंतर होगा। और जब आठ साल का अंतर होगा उस केस में पक्का हम लोग क्या जंप कर रहे होंगे, पक्का हम लोग जंप करेंगे एक सेंचुरी ईयर। एक ऐसा सेंचुरी ईयर हम लोग जंप कर रहे होंगे जो कि आपका लीप सेंचुरी नहीं होगा, जो लीप वर्ष नहीं होगा। उस केस में क्या हो जाएगा आपका कि दो लीप वर्ष के बीच बीच में आठ साल का गैप होगा, नहीं तो हमेशा क्या होगा, हमेशा आपका चार साल का गैप होगा। समझ पा रहे होंगे। चलिए अब चलते हैं अपने क्वेश्चंस के ऊपर। इतना कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर हो गया है तो आइए चलते हैं क्वेश्चंस के ऊपर। पहला क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पे क्या है। हम लोग केवल टाइप वन देख रहे हैं।
यहाँ क्या पूछा गया है? इन वर्षों में से कौन सा एक अधिवर्ष नहीं है? अधिवर्ष का मतलब क्या होता है? अधिवर्ष का मतलब होता है लीप ईयर। हमें क्या चुनना है? इन वर्षों में से कौन सा लीप ईयर नहीं है? तो देखिए, शताब्दी वर्ष है 400 से कटेगा, नहीं कटेगा, इसका मतलब यह आपका लीप ईयर नहीं है, यह वाला लीप ईयर नहीं है। इसको चेक करिए, क्या यह लीप ईयर है? चार से कट रहा है, लीप ईयर है। इसको तो चार से ही चेक करेंगे ना। बारह सौ चार से कट रहा है, यह लीप ईयर है। बारह सौ चार सौ से कट रहा है, लीप ईयर है। सोलह सौ चार चार सौ से कट रहा है, लीप ईयर है। शताब्दी वर्षों में हम लोग 400 से चेक करते हैं तो 400 से कट रहा है लीप ईयर है 400 से कटेगा लीप ईयर है 400 से कटेगा 400 से नहीं कट रहा है लीप ईयर नहीं है, यह चार से कट रहा है लीप ईयर लीप ईयर है। तो हमें क्या बताना है, इनमें से कौन सा अधिवर्ष यानी कि लीप ईयर नहीं है? तो यह तीनों तो है, कौन नहीं है? विकल्प ए, तो जो नहीं है उसी को हमें चुनना है। अब क्वेश्चन को देखोगे, आंसर आप निकाल लोगे अगर कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आया होगा तो। कौन लीप ईयर नहीं है, जो नहीं कटने वाला होगा वह नहीं है। दूसरा देखिए, निम्नलिखित में से विषम चुने। हमें क्या चुनना है? विषम चुनना है, यानी फाइंड ऑड वन। जो विषम है उसको चुनना है। विषम है उसको चुनना है मतलब चार ऑप्शन में से तीन ऑप्शन एक ग्रुप बना रहा होगा, किसी ना किसी प्रॉपर्टीज के आधार पर एक समान होगा। हमें वह चुनना है जो डिफरेंट है। तो देखिए उन्नीस सौ बिरानवे, इसको चेक करिए, क्या यह चार से कटेगा? कटेगा मतलब यह लीप ईयर है, या क्या है आपका? लीप ईयर है। उन्नीस सौ बिरानवे। अट्ठारह सौ, क्या यह लीप ईयर है? यह लीप ईयर नहीं है। आगे देखिए 1900 क्या लीप ईयर है? नहीं है। अठारह सौ छियासी क्या लीप ईयर है? नहीं है। तो गौर से देखिए, इन चारों वर्ष में से यह लीप ईयर है, बाकी का लीप ईयर नहीं है। इसका मतलब विषम कौन होगा? विषम विकल्प ए हो जाएगा। चारों ऑप्शन में क्या है? तीन आपका जो है वह आपका लीप ईयर नहीं है, एक लीप ईयर है, है ना। एक लीप ईयर है तो जो लीप ईयर होगा वही तो विषम होगा। इन चारों में अलग कौन होगा? जो लीप ईयर। इसमें फरवरी उनतीस दिनों का, बाकी समय फरवरी अट्ठाईस दिनों का। इसमें वर्ष वर्ष में तीन सौ छियासठ दिन, बाकी समय वर्ष में मात्र तीन सौ पैंसठ दिन। आगे चलिए, सौ वर्ष की अवधि में कितने लीप वर्ष होंगे? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। सौ साल में कितना लीप वर्ष होगा? चौबीस लीप वर्ष होगा। सौ वर्षों की अवधि में कितना लीप वर्ष होगा? हम क्या करेंगे? हम करेंगे सौ बट्टा चार, सौ में चार से भाग करने पर कितना आता है? पच्चीस आता है। इस पच्चीस में किसका किसका गिनती हुआ होगा? इस पच्चीस में जो भी चार से कटे, कटा होगा उन सबका गिनती हुआ होगा, इस तरीके से, है ना। बिरानवे, छियानवे, सौ। अब इसमें से बाकी सब तो ठीक है, क्या सौवां वर्ष जो है वह लीप ईयर है या लीप ईयर नहीं है? मतलब इस 25 में यही एक्स्ट्रा काउंट हो गया होगा तो एक माइनस कर लीजिए, यानी कुल मिला के कितना लीप ईयर होगा? 24। हमारा आंसर 24 होगा। कॉन्सेप्ट को अच्छे से हम लोग सीखे भी हैं।
आगे चलिए, अगला देखिए, यदि x 200 वर्षों के अंतराल में लीप वर्षों की संख्या है तो x minus one का मान क्या होगा? X से क्या दर्शाया गया है? 200 वर्षों में लीप ईयर की संख्या। तो आप बताइए कि 200 वर्ष में कितना लीप ईयर होगा? 200 बट्टा चार। दो सौ बट्टा चार करिए कितना आएगा? 50। अच्छा इस 50 में कौन कौन आया होगा? इस 50 में जो भी चार से कटा होगा आया होगा, है ना। लेकिन इस 50 में सौवां वर्ष और दो सौवां वर्ष भी तो आया होगा, क्योंकि यह सब भी तो आपका कट रहा है, यह सब भी आपका कट रहा है चार से, तो जो भी चार से कटने वाला होगा सब इसमें काउंट हो गया होगा। तो 200 वर्ष में यही दो शताब्दी है, इसको अलग से चेक करिए, क्या लीप ईयर है? नहीं है। यह क्या लीप ईयर है? नहीं है। इसका मतलब इस 50 में जो दो वर्ष काउंट हुआ है वह गलत काउंट हुआ है एज ए लीप ईयर, इसको हटा लीजिए। आंसर आपका क्या हो जाएगा? 48। तो 100 वर्षों में 48 लीप ईयर होगा 200 वर्षों में। अब 200 वर्षों में जितना लीप ईयर होगा उसी को एक्स से दर्शाया है, तो एक्स का वैल्यू 48 हो गया। हमें क्या बताना है इस क्वेश्चन में? हमें इस क्वेश्चन में बताना है x माइनस वन का मान बताइए, x माइनस वन। तो जब x अड़तालीस है तो अड़तालीस माइनस एक क्या हो जाएगा? सैंतालीस। हमें क्या बताना था? X माइनस वन का मान। X से किसको दर्शाया है? 200 वर्षों में लीप वर्ष की संख्या। तो 200 वर्ष में कितना लीप वर्ष हो जाएगा? 200 वर्ष में 48 लीप वर्ष होगा। और 48 किसका मान हो जाएगा? X का, क्योंकि 200 वर्ष में के अंतराल में जितना लीप वर्ष होगा उसी को x से दर्शाया गया है। तो x माइनस वन का मान बताइए। अगला देखिए क्वेश्चन क्या है, बोला 400 वर्षों में कुल कितनी बार 29 फरवरी आएगा? भाई 29 फरवरी आने का मतलब क्या है? 29 फरवरी आने का मतलब है लीप ईयर। तो हमें क्या बताना है इस क्वेश्चन में कि 400 साल में कितना लीप ईयर होगा? तो भाई हर चार साल में एक बार लीप ईयर आता है, तो 400 साल में कितना? 400 बट्टा चार सौ। लेकिन इस 100 में देख लीजिए शताब्दी कितना हम लोग गुजरे होंगे 400 साल में, एक तो सौवां, इसके अलावा दो सौवां, फिर तीन सौवां और इसके अलावा चार सौवां। तो इसको अलग से चेक करना पड़ेगा ना, इस 100 में इन चारों का भी तो गिनती हुआ होगा। जब हम 400 तक में जाएंगे तो चूंकि जो शताब्दी होता है वो भी चार से कटता है, तो इन चारों का भी गिनती हुआ होगा। अब इसमें से चेक करिए अलग से, क्या यह लीप ईयर है? नहीं है। यह वाला नहीं है, यह वाला नहीं है, चूंकि यह 400 से नहीं कट रहा है, यह है। तो एक्स्ट्रा कितना काउंट हो गया इसमें? 100 में सिर्फ तीन, तो तीन हटा लीजिए, यानी 100 वर्षों में कितना लीप ईयर होगा? संतानवे। आंसर आपके क्वेश्चन का विकल्प सी। सौ वर्ष, चार सौ वर्षों की अवधि में कुल मिला के चार सौ बट्टा चार यानी सौ होना चाहिए था, लेकिन शताब्दी वो इसमें से हटा लेंगे। शताब्दी कौन कौन हटाएंगे? सौवां, दो सौवां, तीन सौवां। चार सौवां को क्यों नहीं हटाएंगे? क्योंकि वह लीप ईयर है, चार सौ से कट रहा है, तो यह रहेगा। बाकी तीन एक्स्ट्रा इसमें काउंट हुआ है, जितना एक्स्ट्रा काउंट हुआ है उसको हटा लीजिए। अगला सवाल नंबर छः पे आइए। यहाँ सर्टेन पीरियड दे रखा है, 1800 से 2000 के बीच इन दोनों वर्ष को शामिल भी करना है। अधिवर्षों की संख्या बताइए। अधिवर्ष का मतलब क्या होता है? अधिवर्ष का मतलब होता है लीप ईयर। अधिवर्ष का मतलब लीप ईयर। तो हमें क्या बताना है, हमें इस पीरियड में कितना लीप ईयर होगा यह बताना है, 1800 से 2000 के बीच। तो आप जब 1800 से 2000 के बीच चलिएगा, ठीक है, 1800 से पहले हम 1900 1900 तक चेक करेंगे और 1900 के बाद फिर 2000 तक चेक करते हैं, ठीक है। हमें क्या चेक करना है, कितने लीप वर्ष होंगे। 1800 से 1900 की बात करें तो टोटल 101 वर्ष होगा। इसमें कितना वर्ष होगा, 101 वर्ष होगा। 101 वर्ष क्यों? क्योंकि 1800 को भी शामिल करना है। अगर हम आपसे कहे कि 10 से 15 तक में कुल कितना संख्या है, तो 10 और 15 में डिफरेंस 5 का है, लेकिन संख्या आपका इससे एक ज़्यादा होगा। देख लीजिए 10 से 15 तक है ना, तो 11, 12, 13, 14। अब इन दोनों को शामिल करते हुए काउंट करिए, 1 2 3 4 5 6, 6 आया ना, मतलब जो डिफरेंस होगा उससे एक, एक ज़्यादा संख्या। तो 1800 से 1900 तक में कितना संख्या हो जाएगा आपका, 1800 से 1900 तक में कुल मिला के 101 वर्ष होगा। अच्छा, इस 101 वर्ष में बताइए कि लीप वर्ष कितना होगा। तो देखिए 1800 भी, यह शताब्दी भी लीप नहीं है, यह शताब्दी भी लीप वर्ष नहीं है। इसका मतलब 100 वर्ष के अंतर में सिर्फ 24 लीप वर्ष होगा। 100 साल में 24 ही लीप वर्ष होगा ना, क्योंकि 1800 भी लीप ईयर नहीं है और 1900 भी लीप ईयर नहीं है। तो इस 100 वर्ष में सिर्फ 24 लीप ईयर होगा। भाई 1801, 2, 3, 4, तो 1804 लीप ईयर होगा, यही होगा ना। 1804, जब 1800 से चलेंगे तो 1804 लीप ईयर होगा, उसके बाद 1808 लीप ईयर होगा, वैसे ही बढ़ते जाइए अठारह सौ बिरानवे लीप ईयर होगा, फिर अठारह सौ छियानवे लीप ईयर होगा। क्या 1900 लीप ईयर होगा? नहीं होगा। तो इसको जब आप काउंट करिएगा तो कुल कितना आएगा, 24 आएगा। और इधर 100 वर्ष में देख लीजिए, चूंकि यह वाला लीप ईयर है इस वजह से 25 हो जाएगा, क्योंकि हम लोग देख लीजिए 1900 से आगे बढ़ेंगे तो 1904 लीप ईयर होगा, फिर 1908 भी लीप ईयर होगा, और ऐसे ही बढ़ते हुए जब हम जाएंगे तो उन्नीस सौ छियानवे भी लीप ईयर है, और फिर 2000 भी हमें क्या मिल जाता है, 2000 भी हमें लीप ईयर मिल जाता है। तो इधर टोटल 25 आपका लीप ईयर हो जाएगा इधर 100 साल में। 100 साल में 25 लीप ईयर क्यों बन रहा है? क्योंकि आखिरी जो वर्ष है वह as a leap year count हो रहा है। तो टोटल कितना लीप ईयर, 24 प्लस 25 कितना हो जाएगा, उनचास हो जाएगा। हमारा आंसर इस क्वेश्चन का 49। 1800 से 2000 के बीच इन दोनों वर्षों को शामिल करते हुए अधिवर्षों की संख्या यानी लीप ईयर की संख्या हमें क्या बताना है, साल 1800 और 2000 के बीच कुल कितने लीप ईयर आएंगे। आंसर क्या होगा, उनचास। अगर हम आपसे कहे क्या बताइए कि 1700 से 1800 तक में कितना लीप ईयर? तो देखिए 100 साल का गैप है ना, 24 लीप ईयर हो जाएगा, क्योंकि दोनों में से कोई भी सेंचुरी आपका लीप ईयर नहीं है। अगर हम कहें आपसे कि 1800 से 1900, ये 100 साल का गैप है, 24 लीप ईयर हो जाएगा। अगर हम आपसे कहें कि 1900 से 2000, अभी दोनों को शामिल करना है तो यहाँ कितना हो जाएगा, 25 होगा, क्योंकि यह वाला आपका जो एक शताब्दी है वो आपका लीप ईयर है। अगर हम आपसे कहें 2000 से 2100, दोनों को शामिल भी करना है, यहाँ भी कितना हो जाएगा, 25, 100 साल का गैप है, लेकिन चूंकि पहले वाला आपका लीप ईयर है इस वजह से टोटल कितना हो जाएगा, 25 लीप ईयर होगा। अगर जो आपका सेंचुरी ईयर है, शताब्दी वर्ष है, वह अगर आपका लीप बन रहा है तब तो 25 हो जाएगा, और नहीं है तब 24 ही होगा, 100 साल के इंटरवल पर लीप ईयर। आगे चलिए, अगला सवाल, इसको हम लोग देख चुके हैं, सवाल नंबर 6, सेम चीज़ है। वर्ष 2016 में बावन सप्ताह और पी दिन थे, तो पी का मान बताइए। आप एक चीज़ देखिए, बोला क्या है कि वर्ष 2016 में बावन सप्ताह, 2016 जो है वह क्या लीप ईयर है? तो चार से पूरा पूरा कट जाता है, मतलब लीप ईयर है। तो इसका मतलब है कि 2016 में कितना दिन होगा टोटल, तीन सौ छियासठ दिन होगा। यहाँ पे क्या बोला गया इस क्वेश्चन में कि 2016 में बावन सप्ताह, तो बावन सप्ताह का मतलब बावन गुने सात दिन होगा। बावन सप्ताह का मतलब क्या होगा, बावन सप्ताह का मतलब बावन गुने सात दिन, तो बावन सप्ताह और पी दिन, इसके अलावा कितना दिन था, पी दिन था। वर्ष 2016 में क्या बोला है, वर्ष 2016 में बोला है कि बावन सप्ताह और पी दिन था। तो बावन सप्ताह का मतलब बावन गुने सात और प्लस पी दिन, जबकि 2016 में टोटल कितना दिन हो जाएगा, तीन सौ छियासठ। यहाँ से पी का मान बताइए क्या होगा, बावन गुने सात कितना होता है, तीन सौ चौंसठ होता है। तो तीन सौ चौंसठ जाके तीन सौ छियासठ में से घटेगा कितना होगा, दो ही होगा। आप इस चीज़ को ऐसे भी समझ सकते हैं कि बावन सप्ताह का मतलब होता है तीन सौ चौंसठ दिन, ध्यान रखिएगा, बावन सप्ताह का मतलब तीन सौ चौंसठ दिन। तो जो नॉर्मल ईयर होता है उसमें बावन सप्ताह के अलावा एक दिन होता है, तीन सौ पैंसठ दिन यानी बावन सप्ताह और एक दिन, और जो लीप ईयर होगा उसमें बावन सप्ताह के अलावा दो दिन होगा। तो बोला है 2016 में लीप ईयर है, बावन सप्ताह और पी दिन, इसका मतलब पी का मान क्या हो जाएगा, पी का मान आपका दो हो जाएगा। तो इस तरीके से टाइप फर्स्ट हम लोग कंप्लीट कर लिए हैं। टाइप फर्स्ट में हम लोग लीप ईयर के कॉन्सेप्ट को अच्छे तरीके से सीखे हैं, ठीक है। कैलेंडर का अगला जो टाइप है वह भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वहाँ से भी क्वेश्चन जो है एग्जामिनेशन में भर भर के पूछा जाता है, उस टाइप का भी आप लोग वेट करिएगा और नोट्स एक आपका तैयार करते रहिएगा, अपने हाथ से हर एक चीज़ का नोट्स तैयार करते रहिएगा, ताकि आपको यही चीज़ जो है दोबारा से पढ़ने का ज़रूरत नहीं पड़े। जो भी कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ रहा होगा, जो इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट्स लग रहा होगा, उसको अपने कॉपी में नोट करते हुए जाइएगा। इससे क्या होगा कि आगे जब भी आपको रिवीजन करना होगा आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। और जब आप उसका नोट्स नहीं बनाते हैं तो फिर इसी कॉन्सेप्ट को आपको दोबारा से सीखना पड़ता है, ठीक है। और जब आप नोट्स तैयार रखते हैं तो फिर आपको क्या करना है, सिर्फ उसको देखना है, वहाँ से रिवीजन करना है और उससे चीज़ें जो है आपके दिमाग में दोबारा से आ जाती है, ठीक है। चलिए।
तो इस क्लास में इतना ही, फिर से मिलेंगे हम लोग अगले क्लास में जहाँ पे हम लोग कैलेंडर के टाइप टू को देखेंगे। तो बने रहिएगा क्लास के साथ। Thank you, जय हिंद।